महात्मा बुद्ध अपने शिष्य के साथ बैठे हुए थे। तभी उनके एक शिष्य ने बुद्ध से पूछा कि महाराज, शब्दों की ताकत क्या होती है? तभी बुद्ध ने कहा कि मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ, उससे तुम्हें पता चलेगा कि शब्दों की ताकत क्या होती है। एक नौजवान चीता पहली बार शिकार करने निकला। अभी वो कुछ ही आगे बढ़ा था कि एक लकड़बग्घा उसे रोकते हुए बोला, अरे छोटू, कहाँ जा रहे हो तुम? मैं तो आज पहली बार खुद से शिकार करने निकला हूँ। चीता रोमांचित हुए बोला। लकड़बग्घा हंसा, अभी तो तुम्हारे खेलने कूदने के दिन हैं, तुम इतने छोटे हो, तुम्हें शिकार करने का कोई अनुभव भी नहीं है, तुम क्या शिकार करोगे? लकड़बग्घे की बात सुनकर चीता उदास हो गया। दिन भर शिकार के लिए वो बेमन इधर उधर घूमता रहा। कुछ एक प्रयास भी किए पर असफलता रहा और उसे भूखे पेट ही घर लौटना पड़ा। अगली सुबह वो एक बार फिर शिकार के लिए निकला। कुछ दूर जाने पर उसे एक बूढ़े बंदर ने देखा और पूछा, कहाँ जा रहे हो बेटा? बंदर मामा, मैं शिकार पर जा रहा हूँ, चीता बोला। बहुत अच्छे, बंदर बोला, तुम्हारी ताकत और गति के कारण तुम एक बेहद कुशल शिकारी बन सकते हो। जाओ, तुम्हें जल्द ही सफलता मिलेगी। यह सुन चीता उत्साह से भर गया और कुछ ही समय में उसने एक छोटे हिरन का शिकार कर लिया। मित्रों, हमारी ज़िंदगी में शब्द बहुत मायने रखते हैं। दोनों ही दिन चीता वही था, उसमें वही फुर्ती थी और वही ताकत थी, पर जिस दिन उसकी हिम्मत टूटी थी वो असफल हो गया और जिस दिन हिम्मत को बढ़ावा दिया गया उस दिन वो सफल हो गया। तो दोस्तों, इस छोटी सी कहानी से हम तीन ज़रूरी बातें सीख सकते हैं। पहली, हमारा प्रयास होना चाहिए कि हम अपने शब्दों से किसी की हिम्मत बढ़ाना और हिम्मत तोड़ नहीं सकते। इसका ये मतलब नहीं है कि हम उसे उसकी कमियों से अवगत ना कराएं या बस झूठ में ही एनकरेज करें। दूसरी, हम ऐसे लोगों से बचें जो हमेशा नेगेटिव सोचते और बोलते हो और उनका साथ रहे जो अच्छे पॉजिटिव विचार वाले हो। तीसरी और सबसे अहम बात, हम खुद से क्या बात करते हैं, खुद से बात करते हुए हम कौन से शब्दों का प्रयोग करते हैं, इसका सबसे ज़्यादा ध्यान रखें, क्योंकि ये शब्द बहुत ताकतवर होते हैं, क्योंकि ये शब्द ही हमारे विचार बन जाते हैं और ये विचार ही हमारी ज़िंदगी की हकीकत बनकर सामने आती है। इसीलिए दोस्तों, शब्दों की ताकत को पहचानो, यहाँ तक हो सके पॉजिटिव शब्दों का प्रयोग करिए। इस बात को समझिए कि ये आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। शब्द बहुत ताकत रखते हैं, उनमें बहुत वज़न होता है।
यह बहुत वज़नदार होते हैं, इसलिए उनको संभाल पाना हर किसी के बस का नहीं होता। और यह आप पर है कि आप शब्दों को संभालते हैं या शब्द आपको। और जो इनको नहीं संभाल पाते, इसके शिकार हो जाते हैं, और जो इनको म्यान में रखते हैं वह मुकाम पा लेते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में बताना और सब्सक्राइब ज़रूर करना।